हाय, मैं हूँ अमृता। मूवी के शुरुआत में हम एक भूतिया बंगले में पेट्रिशिया को देखते हैं, जिसके पीछे एक भूतिया साया पड़ा हुआ था और वो उसे मारने वाला था, लेकिन तभी पेट्रिशिया की माँ उस भूत को मारकर भगा देती है। अब इस टाउन में पिछले 4 सालों में 30 से भी ज्यादा मौतें हुई थी, जिसके कारण यहाँ के लोग मानते थे कि इस शहर में मौत का साया है। अब हम फ्रैंक नाम के एक आदमी को देखते हैं। फ्रैंक की पत्नी एक कार एक्सीडेंट में मारी गई थी। फ्रैंक भी उस कार में मौजूद था, लेकिन वो बच गया था। लेकिन इसी हादसे के बाद वो आत्माओं को देख सकता था, उनसे बातें कर सकता था और 3 आत्माओं के साथ उसकी दोस्ती भी होती है, जो उसे अक्सर भूत पकड़ने में और भगाने में मदद किया करते थे। और इस एक्सीडेंट के बाद वो एक साइकिक बन गया था, यानी लोगों के घर पे जाकर भूत भगाने का काम वो किया करता था। अब एक दिन फ्रैंक कार से घर जा रहा होता है और तभी उसका अचानक से एक्सीडेंट होने वाला था और उससे बचने के लिए वो पास के ही घर के लॉन में अपनी गाड़ी घुसा देता है। रे नाम के आदमी का वो घर था। अब फ्रैंक रे को अपना विजिटिंग कार्ड देते हुए कहता है कि तुम्हारा जो भी नुकसान हुआ होगा मेरे इस पते पे भेज देना, और वो चला जाता है। तो यहाँ पे हम रे की पत्नी लूसी को देखते हैं, जो कि एक डॉक्टर होती है और वो अपनी पेशेंट यानी पेट्रिशिया को ही देखने के लिए जा रही थी, जिसका हाथ कट गया था। वो उसके घर पे पहुंचती है और यहाँ पे पेट्रिशिया के साथ उसकी माँ यानी मिसेस बैजली भी होती है। उसकी चोट चेक करने के बाद लूसी पेट्रिशिया को हॉस्पिटल चलने के लिए कहती है, लेकिन उसकी माँ पेट्रिशिया को घर से बाहर भेजने से मना कर देती है और वो लूसी को घर से बाहर निकाल देती है। अब लूसी घर आती है और शाम के टाइम पे वो एक पुरानी डॉक्यूमेंट्री देखने लग जाती है, जहाँ पे कुछ सालों पहले एक सीरियल किलर ने मेडिकल हॉस्पिटल में घुसकर 12 लोगों को मार दिया था। ये 6 साल पहले की घटना थी और इस घटना में हम देखते हैं कि एक लड़की भी शामिल थी जो 15 साल की थी, जिसका नाम पेट्रिशिया था और वो भी उस सीरियल किलर के साथ मिली हुई थी। हालांकि पेट्रिशिया नाबालिग होने के कारण उसे कुछ समय के बाद छोड़ दिया था और जो सीरियल किलर था उसे मौत की सजा हुई थी। यहाँ पे रिपोर्टर बताता है कि पेट्रिशिया अब अपने माँ के साथ ही इस घर में रह रही है। ये देखकर लूसी समझ जाती है कि उसने इसी पेट्रिशिया का इलाज आज किया था और वो ये सारा किस्सा अपने हस्बैंड रे को बताने लगती है। तो रे उसे सावधान करता है कि तुम उससे दूर ही रहना। इसी दरमियान अचानक से इनके घर में कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज होने लगती है। लूसी का बेड हवा में उड़ने लगता है और घर का सारा सामान इधर उधर उड़ रहा था। इसीलिए रे तुरंत साइकिक फ्रैंक को कॉल करता है। अब यहाँ पे फ्रैंक तो आता है, लेकिन भूत को चेक करने के लिए $400 का डिमांड करता है। तभी रे कहता है तुमने जो मेरा नुकसान किया था आज, वो भी पूरा $400 का ही था, तो उसके बदले में इन भूतों को भगा दो। अब इनके बातचीत के दौरान ही हम देखते हैं रे के सर पे 37 लिखा हुआ आता है। यहाँ पे फ्रैंक कुछ भी समझ नहीं पाता और वो भूत भगाकर अपने घर आता है, लेकिन तभी रे के घर के दीवार पर हम एक साया उड़कर आते हुए देखते हैं।
और यहाँ रे के ऊपर हमला होता है। तो वही दूसरी तरफ फ्रैंक को हम देखते हैं जो अपने तीनों भूत दोस्तों को thank you कहता है, क्योंकि फ्रैंक ने ही अपने पैसे बचाने के लिए रे के घर पे अपने दोस्त भूतों को भेजा था, यानी कि ये सब कुछ एक नाटक था। लेकिन वही दूसरी जगह हम देखते हैं रे के घर में उसका असली में खून हो गया था, जिसके बारे में फ्रैंक को कुछ भी पता नहीं था। अब अगले दिन फ्रैंक कहीं पे जा रहा होता है, तभी अचानक से रे की आत्मा उसके सामने आती है और कहती है कि तुम जाने के बाद दूसरे भूतों ने मुझे मार डाला, प्लीज मुझे बचाओ। लेकिन फ्रैंक उसे कहता है कि मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकता क्योंकि तुम ऑलरेडी मारे गए हो। फिर रे का भूत और फ्रैंक ग्रेवयार्ड में चले जाते हैं जहाँ पे रे को दफनाया जा रहा होता है। वहाँ पे लूसी भी होती है जो फ्रैंक को कहती है क्या तुम रे को देख पा रहे हो? तभी फ्रैंक कहता है कि हाँ, मैं उसे देख सकता हूँ। इसलिए अब बातचीत करने के लिए ये तीनों भी एक रेस्टोरेंट में आते हैं। यहाँ पर लूसी फ्रैंक के थ्रू रे से जानने लगती है कि रे ने लूसी के $15,000 कहाँ इन्वेस्ट किए थे। तो रे फ्रैंक के थ्रू लूसी को बताता है कि उसने दरअसल ये पैसे डुबा दिए हैं, जिसे सुनकर लूसी बहुत ही परेशान हो जाती है और वो फ्रैंक को बताने लगती है कि मैं और रे कभी भी एक दूसरे से लॉयल नहीं थे। ये बात सुनकर फ्रैंक लूसी को सहारा देने लगता है, लेकिन इससे रे का आत्मा काफी गुस्सा हो जाता है और एक वाइन फ्रैंक के हाथ पर गिरा देता है। फ्रैंक कपड़े ठीक करने के लिए वॉशरूम में आता है। उसको वहाँ पर एक आदमी दिखाई देता है जिसके माथे पर अब 38 लिखा हुआ आता है, जैसे उसने रे के माथे पर देखा था। फ्रैंक को यहाँ पे गड़बड़ लगती है, लेकिन तभी अचानक से मिरर में से एक काला साया आता है और वो उस आदमी के दिल के अंदर हाथ डालकर उसके हार्ट को क्रश कर देता है और वो आदमी उधर ही मारा जाता है। फ्रैंक फौरन उस काले साए का पीछा करता है, लेकिन फ्रैंक उस काले साए को पकड़ नहीं पाता। अब इस मर्डर के लिए दरअसल फ्रैंक के ऊपर ही पुलिस का शक आता है क्योंकि वही पास में था और इसी के चलते लूसी को पुलिस स्टेशन में बुलाया जाता है। अब एक FBI agent Lucy को बताता है कि फ्रैंक एक आर्किटेक्ट हुआ करता था और एक दिन उसका और उसके बीवी के साथ काफी झगड़ा हुआ था। इसी लड़ाई के बाद उसकी पत्नी का कार एक्सीडेंट में मौत हो गई, लेकिन फ्रैंक उस एक्सीडेंट में बच गया था। मगर फ्रैंक की वाइफ के सर पर चाकू से 13 नंबर लिखा हुआ था और फ्रैंक हमेशा अपनी कार में एक चाकू रखता था, लेकिन वो चाकू हमें कभी भी नहीं मिला। इसीलिए काफी समय से ये लोग फ्रैंक के ऊपर नजर रखे हैं और उस एक्सीडेंट के बाद फ्रैंक की याददाश्त भी कमजोर हुई थी। अब दूसरी तरफ हम फ्रैंक को देखते हैं जहाँ पे उसे एक यंग लड़के का भूत दिखाई देता है और उसके सर पर भी नंबर 39 लिखा हुआ था। फ्रैंक फौरन वहाँ पर पहुंचता है जहाँ पे उसे एक और औरत दिखाई देती है जो कि अभी भी जिंदा थी और उसके सर पर नंबर 40 लिखा हुआ था। ये औरत दरअसल एक न्यूज़पेपर की एडिटर होती है और जब फ्रैंक के बीवी का एक्सीडेंट हुआ था तो उस वक्त इस न्यूज एडिटर ने फ्रैंक के खिलाफ अखबार में काफी सारी गलत चीजें छपवा दी थी। फ्रैंक उस एडिटर को वार्न करता है कि तुम्हारी जल्दी मौत होने वाली है, लेकिन तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है और वो फ्रैंक पर गन रख देती है। तभी फ्रैंक को वही काला साया दिखाई देता है जिसने सारे लोगों का मर्डर किया था। यहाँ पे फ्रैंक के अलावा उस साये को कोई भी नहीं देख सकता था। वो जैसे ही उस एडिटर की तरफ आता है, फ्रैंक के वही तीनों भूत आकर उस काले साये पर गोलियां चलाकर उसे भगाने लगते हैं, लेकिन वो फिर से वापस आ जाता है। मगर फ्रैंक इस बार उस एडिटर को और अपने भूत दोस्तों को एक कार में से लेकर भगा देता है। काला साया उनका पीछा करने लगता है, जिसके कारण इनकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है और इसी के कारण वो काला साया एडिटर को पकड़ लेता है और उसे मार देता है। अब वो मरने के बाद एडिटर का आत्मा बाहर आता है और वो फ्रैंक से पूछती है कि तुमने मुझे मार डाला है, आखिरकार तुम्हें क्या मिला मुझे मारकर, तुमने अपने पत्नी को भी मार डाला था। लेकिन ये बात सुनकर फ्रैंक काफी डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि फ्रैंक उसकी मदद कर रहा था और उसने उसे नहीं मारा था। पुलिस वहाँ पे आ जाती है और फ्रैंक को अरेस्ट कर दी है। यहाँ पर लूसी भी होती है। फ्रैंक FBI को उस काले साये के बारे में बताने लगता है, लेकिन कोई भी उसकी बात नहीं मानता। उन्हें लगता है कि फ्रैंक की दिमागी हालत खराब है और उसी ने ये सारे मर्डर किए हैं जिसके बारे में फ्रैंक को खुद भी पता नहीं है। वो फ्रैंक को ये बार बार यकीन दिलाने लगते हैं कि ये सारे खून तुम्ही ने किए हैं और कोई भी काला साया नहीं है, वो बस तुम्हारे दिमाग का एक वहम है। इन सारी चीजों से फ्रैंक काफी डिस्टर्ब होने लगता है, इसीलिए वो उनके बातों को मानने लगता है। फ्रैंक के भूत दोस्त भी आते हैं, लेकिन फ्रैंक उनके ऊपर भी भरोसा नहीं करता, क्योंकि उसे लगने लगता है कि वो बस इमेजिन कर रहा है, शायद उसे कोई दिमाग की बीमारी हो गई है। वही अब लूसी फ्रैंक के घर पहुंचती है। वहाँ पर लूसी पेट्रिशिया के माँ ने वहाँ पे लूसी को एक रिकॉर्डिंग मिलती है जो कि पेट्रिशिया के माँ ने ही उसे भेजी थी, जिसमें वो फ्रैंक को कह रही होती है कि मेरी बेटी पेट्रिशिया को बचाओ, उसके अंदर एक शैतान है, उसकी मदद करो। अब ये सुनते ही लूसी को लगता है कि पेट्रिशिया की माँ की दिमागी हालत सही नहीं है और वो खुद पेट्रिशिया को परेशान कर रही है, और इसीलिए लूसी फौरन पेट्रिशिया के घर पहुंचती है, लेकिन उस वक्त उसकी माँ वहाँ पर नहीं होती। लूसी पेट्रिशिया को कहती है कि तुम्हारी माँ सही नहीं है, तुम इस घर से भाग जाओ, लेकिन पेट्रिशिया मना कर देती है और वो एक जार की तरफ देखने लगती है। लूसी जार के बारे में पूछती है तो पेट्रिशिया कहती है कि इसमें मेरे पिता की यादें हैं, मेरे पिता एक किलर थे और उसके बाद उन्होंने अपनी जान ली थी और मेरे माँ को लगता है इसकी जिम्मेदार मैं हूँ। इतने में ही पेट्रिशिया की माँ वापस आ जाती है और पेट्रिशिया लूसी को अपने अलमारी में छुपा देती है। लूसी को अलमारी के अंदर वही चाकू मिलता है जो कि फ्रैंक का था, जिसको FBI के एजेंट ढूंढ रहे थे। लूसी अब किसी तरह वहाँ से भाग निकलती है और फ्रैंक के पास आ जाती है जेल में और वो फ्रैंक को सारी चीजें बताती है। यहाँ पे फ्रैंक और भी ज्यादा कंफ्यूज होता है और लूसी धीरे धीरे उसे अपने कॉन्शियस में यानी होश में लाने की कोशिश करती है, उसे सच्चाई बताने लगती है और काफी समय के बाद फ्रैंक आखिरकार होश में आता है और तभी अचानक से देखते हैं लूसी के माथे पर अब 41 ये नंबर लिख कर आया था और वो काला साया वहाँ पे आता है उसे मारने के लिए, लेकिन फ्रैंक के जो भूत दोस्त रहते हैं वो फौरन आकर उस साये को पकड़ते हैं। वही फ्रैंक और लूसी अब जेल से भाग निकलते हैं। दरअसल यहाँ पे फ्रैंक लूसी से प्यार करता था और उसे कैसे भी लूसी को बचाना था, अब यहाँ पे लूसी फ्रैंक को एक आइडिया बताती है कि वो एक ड्रग के मदद से उसके हार्ट बीट को कुछ समय के लिए रोक देगी। ऐसा करने से फ्रैंक की आत्मा उसके शरीर से अलग होगी, जिसमें उसके पास 20 मिनट होंगे और वो उस काले साये से लड़ सकता है, जिसके बाद एक इलेक्ट्रिक शॉक की मदद से वो उसे वापस जिंदा कर देगी। फ्रैंक भी मान जाता है और वे लोग ये प्रोसेस शुरू करते हैं। अब इंजेक्शन लेने के बाद फ्रैंक को एक कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है, जिसके बाद उसकी स्पिरिट उसके शरीर से अलग हो जाती है और वो काला साया जब लूसी को मारने आता है तब फ्रैंक और उस काले साये के बीच में बहुत ही घमासान लड़ाई होती है और अंत में फ्रैंक उस काले साये पर भारी पड़ता है। यहाँ पे फ्रैंक को पता चलता है कि ये काला साया दरअसल जॉन बैरलेट का ही है, यानी वही सीरियल किलर जिसने हॉस्पिटल में काफी सारे लोगों को मार डाला था। वो ये सब इसीलिए करना चाहता था क्योंकि वो दुनिया का सबसे बड़ा सीरियल किलर बनना चाहता है। और सबसे शॉकिंग बात ये कि इन सारे कामों में अभी भी पेट्रिशिया उसकी मदद कर रही है। अब यहाँ पे 20 मिनट होने पर लूसी इलेक्ट्रिक शॉक देकर फ्रैंक को वापस बुलाने लगती है। अब यहाँ फ्रैंक आने से पहले वो जॉन बैलेट की स्पिरिट को यानी उस काले साये को खत्म कर देता है। फ्रैंक वापस होश में आने के बाद ये सारी चीजें लूसी को बताता है और कहता है कि हमें पेट्रिशिया को कैसे भी उसके घर से बाहर पुलिस स्टेशन में लाना होगा, वरना इस शहर में ऐसी मौतें होती रहेंगी। यहाँ पे लूसी फौरन पेट्रिशिया के घर आती है और पेट्रिशिया को अपने साथ चलने के लिए कहती है, लेकिन उसकी माँ मना कर देती है। लूसी फिर उनसे पूछती है कि तुम्हारे अलमारी में वो फ्रैंक का चाकू क्यों है, तुम उस काले साये से मिली हुई हो। लेकिन तभी पेट्रिशिया की माँ कमरे में जाती है चाकू देखने के लिए और पेट्रिशिया भी उनके पीछे पीछे जाती है। यहाँ पे कुछ समय के बाद पेट्रिशिया लूसी के पास आकर कहती है कि मेरी माँ अब कुछ भी नहीं बोलेगी, हमें चलना चाहिए। लेकिन तभी वहाँ पे जॉनी बैरेट की असली आत्मा आती है, यानी उसी सीरियल किलर की आत्मा। वो पेट्रिशिया को बोलती है हम दोनों को मिलकर सबसे ज्यादा मर्डर का रिकॉर्ड बनाना है, इसीलिए तुम्हें लूसी को मारना होगा। अब ये बात सुनकर पेट्रिशिया मानो हिप्नोटाइज होकर लूसी पर हमला करने आती है। इसी दौरान लूसी भागते हुए उसी कमरे में जाती है जहाँ पे उसकी माँ थी और उस कमरे में उसकी माँ की लाश पड़ी थी, यानी पेट्रिशिया ने उसके माँ को मार डाला था। अब पेट्रिशिया लूसी को मारने आती है, लेकिन तब तक फ्रैंक वहाँ पे आ जाता है और इन तीनों में लड़ाई होने लगती है। तो वही जॉन उस सीरियल किलर की आत्मा एक तस्वीर में घुसकर फ्रैंक पर हमला करता है और फ्रैंक उस तस्वीर को फाड़ देता है। तस्वीर के फट जाने के बाद जॉन की आत्मा उस जार में चली जाती है जिसको एक बार पेट्रिशिया ने लूसी से कहा था कि ये जार उसके पिता की निशानी है। फ्रैंक फौरन उस जार को कसकर बंद कर देता है। फिर फ्रैंक और लूसी उस जार को लेकर उसी हॉस्पिटल के ओर चले जाते हैं जहाँ पे उस सीरियल किलर जॉन जब जिंदा था तब उसने और पेट्रिशिया ने मिलकर काफी लोगों को मार डाला था। अब पेट्रिशिया भी फ्रैंक के पीछे पीछे चली जाती है और उसे जार लेकर वो खोल देती है।
तब तक वहाँ पे लूसी और FBI agent भी आ गए थे। यहाँ पे जॉन की आत्मा आजाद हो जाती है और पेट्रिशिया फ्रैंक के ऊपर गोली चलाती है, मगर वो गोली FBI agent को लग जाती है। अब एजेंट की आत्मा उसके शरीर से बाहर आ जाती है। यहाँ पे अब फ्रैंक को समझ आता है कि शहर में जितने भी खून हुए थे वो पेट्रिशिया और जॉन की आत्मा ने मिलकर किए थे। इतना ही नहीं, फ्रैंक की पत्नी को भी इन दोनों ने मिलकर मारा था और उसके विजन आने लगते हैं उसे। यहाँ पे पेट्रिशिया फ्रैंक को मारने वाली होती है, लेकिन उसकी गोलियां खत्म हो जाती है, लेकिन जिसके बाद वो फ्रैंक का गला दबाकर उसे मार देती है। तो वही जॉन की आत्मा लूसी को मारने के लिए बढ़ता है, जिसके बाद जॉन की आत्मा और पेट्रिशिया दोनों मिलकर लूसी को मारने बढ़ते हैं, लेकिन तब तक फ्रैंक की आत्मा बाहर आती है और वो पेट्रिशिया के आत्मा को उसके शरीर से अलग कर देती है। और इतने सब में ही एक दूसरी दुनिया का पोर्टल खुल जाता है जिसमें फ्रैंक और पेट्रिशिया जाने लगते हैं। तभी फ्रैंक जॉन के स्पिरिट को कहता है कि अगर तुम अपने गर्लफ्रेंड यानी पेट्रिशिया से प्यार करते हो तो हमारे साथ ऊपर चलो, इस दुनिया को छोड़ दो, लोगों को मारो मत। लेकिन तभी जॉन की आत्मा पोर्टल की तरफ आकर पेट्रिशिया की आत्मा को खींचता है और कहता है कि हम दोनों दूसरी जगह जा रहे हैं, यानी नरक। और तभी नरक का पोर्टल खुलता है क्योंकि उन्होंने इतने सारे लोगों को मारा था और ये लोग नरक में चले जाते हैं। अब यहाँ पे फ्रैंक स्वर्ग पहुंचता है और यहाँ पे वो अपने भूत दोस्तों से मिलता है। इन भूतों को मुक्ति मिली थी। वो फ्रैंक को कहते हैं कि तुम्हारा अभी समय नहीं आया है, तुम्हें वापस चले जाना चाहिए। और तभी फ्रैंक की पत्नी की आत्मा भी आती है, वो भी फ्रैंक को कहती है कि तुम नीचे जाओ और खुश रहो। यहाँ पे फ्रैंक वापस से नीचे आता है और जिंदा हो जाता है, जिसके बाद फ्रैंक बेगुनाह साबित हो जाता है और वो लूसी के साथ एक नई जिंदगी शुरू करता है। और अब लूसी भी आत्माओं को देख सकती थी और मूवी इधर ही खत्म होती है। बाय।